इस मर्तबा भी आप उत्ता हरे कोई उसक्त तो आप कहते थे कि पीर पगारा साब जो थे वो इस सारी कोश्चों के पीछे थे अभी कौन पीछे है क्योंकि obviously कही ना कही से एक legitimacy भी चाहिए है इस पूरे process को कही ना कही से कोई ऐसा इदारा या कोई भी एक ऐसा सेंटर हो जहां पर at least कोई सालसी करने की position में भी हो तो इस पक्तान में ऐसा कोई शक्स है कोई इदारा है कोई शक्सियत है जो सालसी करा भी सके माशाला आपने बिल्कुल माजी का एक आइना मेरे सामने भी रख दिया बहुत शक्रिया देखें माजी में जब ये बात मैंने की थी उस वक्त जो तीन नुकात मैंने रखे थे उन में एक बन्यादी नुक्ता ये था कि सब लोग पारलिमेंट में रहके पारलिमेंट के अं ये की थी कि टकराओं को कम करने के लिए आप को चाहिए कि अगर आप बॉलिंग करा रहे हैं तो अमपायर को गेंद ना मारें बलके प्लेयर को दें ताकि अगर आउट हो तो प्लेयर होगा अगर अमपायर रखमी भी हो गया तब भी प्लेयर आउट नहीं होगा ये भी मैं रुकी इस तीफ़ों देने से तो उसके बाद फिर उन्हें जो कुछ भी मिला वो एक प्रासस से मिला उस पे इतराज भी हो सकता है नहीं भी हो सकता लेकिन वो अमल जारी रहा है शहबाद साब आगे उनकी हकूमत आगे इस वक्त जो सुरत इहाल है वो ये है कि देखें इस वक्त हम मल्टिपल क्राइसिस में फसे में हैं एक तरफ अवाम है जो के मतलब महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं और उनका ये हाल है कि बदर हम जब बाहर निकलते हैं तो हमारी आँखों में भी आँसू आ जाते हैं दूसरी तरफ ये हाल है कि इतना शदीद पोलिटिकल पोलराइजेशन है कि जिसके नतीजे में अवाम के अंदर मायूसी और एक इंतहाई दिग्री की मायूसी पैदा हो रही है और एक पार्टी है जिसके बारे में कोशिश ये है कि जी उसको किसी टकराओ की सिचिवेशन में ले जाए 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 इस जूरते हाल में मैं तो जरा अद्शूस सा आदमी हूँ मुझे को ज़्यादा शौक नहीं है बार गूमने पितने का या कोई आने जाने का लेकिन मेरे पे जो अपनी सराउंडिंग्स का प्रेशर बना और बिल्खसूस जो हमारे कुछ दोस्त है जो इस वक्त मुख्लिफ पार्टीज में हैं उनकी तरफ से ये क्राइसिस बना फिर जो पी टी आई के लोग हैं जिन उनकी जो लीडरिशिप है उसाथ मेरा जाती भी एक मरासिम है उनसे मेरी बात चीत हुई तो मेरा उनसे यही सवाल था कि आप लोग क्यों टकराओ चाते हैं टकराओ तो आपको सूट नहीं करता आपको तो इलेक्शन सूट करते हैं तो उस वक्त मुझे ये सुरतहाल सामने आई जब मैं फदर साब से मिला कि फदर साब से लेके उनकी पार्टी का एक वर्कर तक जो है वो ये चाहता है कि हम टकराओ के बजाए किसी गुफतो शनीत के जिरिये बातचीत के जिरिये डू प्रोसेस आफ लॉग के जिरिये हम जो है अपने आप के लिए एक रोल लेकिन दुरानी साब अब ये मुक्तलिफ है मुक्तलिफ सूरतहाल है थोड़ी सी बिकास नौ मैं हो चुका है तहरीक इनसाफ या इस वक शदीद पोलिटिकल और हर तरी के से इंतिजामी प्रेशर के जरीए गुजर रही इस वक उन्हें सूट करता है कि वो ये बातचीत भी करें वो रूल अफ लॉक की बात भी करें नौ मैं से पहले गालिबन ना इस मूड में थे ना इस पॉजिशन में थे अब इस वक पॉजिशन मुस्तेकम नौन लीक की है नवाश श्रीफ साब की स्टेटमेंट्स आप देख रहे हैं जिस तरह से वो लंदन से बार बार दे रहे हैं तो वो क्यों बैटकर बात करेगे पीटिया तो बैटकर बात करेगी जाहर सी बात है उन्हें सूट करता है बाकी जमाते क्यों बैटकर बात करें इस वक्त बहुत खुबसूरत देखें जनाब बात ये है कि यही तो जम्हूरियत का और सियासत का होसन होता है कि इसमें हालात आपके रवईयों को वो करते हैं स्टेट करते हैं आपके हलात आपके रवाईयों को गाइड करते हैं, आपके अपने गलतियां जो हैं वो आपकी इच्ञाह का सबब बनती है अब जहां तक मतब 9 का 9 11 का तालुख है ये जो अभी जो 9 के जो वाकियाँ तब आ है उसके नतीजे में 9 मईए के जो वाकियात है उसके नतीजे में जो कोट का डीू प्रोसेस है वो तो हर कोई फेस करेगा और करना चाहिए उसमें कोई कानून को हाथ में लेने का जो रास्ता है और उसकी जो सजा है वो सियासी नहीं होती वो कानूनी सजा होती है जब आपने कोई भी सियासी कुवत हो या कोई भी फर्द हो अगर वो कानून को हाथ में लेगा तो उसको कानून सजा देगा, मैं नहीं दे सकता वजीर आदम नहीं दे सकता उसको कानूनी सजा देगा और वो उसको लेनी पड़ेगी ठीक है तो यह चीज तो एक अब पी एमल एन इस पॉजीशन में नहीं है कि वो पी टी आई को नौ मई के वाकियात की सजा दे ठीक है ना कोई और पार्टी है ना भी बस पार्टी है यह रोल नहीं है वो तो इस वकत यह कर सकते हैं कि मुल्क के अंदर जो जमूरी प्रोसेस है उसको आगे और यह भी कोई पार्टी नहीं कर सकती कि जी मैंने अगर एलेक्शन लड़ना है तो यह जो यह वाली पार्टी भी यह बाहर होगी तो मैं एलेक्शन लड़ूंगा भई हो कम यह सियासत है बई जमूरियत है जमूरियत के अंदर तो यह किसी का इस तहकाग नहीं है कि वो किसी को लाए और किसी यह मैंने जब पिछली दफ़ा ट्रैक टू वाली बात आपको याद होगी आप रेकॉर्ड निकाल के देख ले मैंने उस वकत खान साब से यह बात की थी कि आप किसी मुल्सम को चोड नहीं कह सकते जब तक अदालत उसको चोड डिकलियर ना करें इसी तरह से आप किसी भी किसी के एक्यूस को जिसके खिलाफ एविडिन्स अभी प्रॉसस में हो उसको आप चोड नहीं डिकलियर को उसको आप मुझरिम डिकलियर नहीं कर सकते इसलिए उसके लिए आपको एक प्रोसेस को गुजरना पड़ेगा बैन ही मिहासाब के लिए भी इस वक्त यही है कि अगर वो किसी चीज़ के बारे में और यह मुझे अच्छा नहीं लगता मैं खुद एक सियासी वर्कर हूँ और मेरा मेरी सियासत जो है या मेरी सियासत जमूरियत जो है वो पाकिस्तान के लिए और मेरा कोई मुझे किसी से कुछ नहीं चाहिए इसलिए मैं बहुत बेख़ौफ हो के बात करता हूँ मैं सब पार्टियों को यही कहूँगा कि आप मतलब किसी की पुष्ट पनाही लेके या किसी सिचुएशन के साथ खेलके दूसरे की पुष्ट लगाके अपनी काम्याबी को उसमें से निकालने की कोशिश ना करें स्यासी फता देने वाले अवाम हैं अवाम को उनका हक दे अवाम से उनका वोट ले पाक सरी तरीकेन चाहिए निकी बात बहुत पुष्ट बिलिंग है लेकिन इशिव यह कि किया आपका राब्ता बाकी सियासी जमातों से भी हुआ है क्या PMLN, J.O.I.F, People's Party, अगर उन से बात हुई है, तो किस से हुई है, हुई है, तो आगे से क्या रदेम मेल आता है, क्या मजबूई तोर पे बाकी स्टेकोल्डर्स का मूड है? देखें, मेरा तो जो तरीके कार पिछली दिफा भी आपको पता होगा, बाएक दो जो मॉलना वाली मेरी पर जो बीटिंग थी, वो तो हमने खुद तो नहीं बताई थी, बस मीडिया को पता चल गया, तो उसमें वो एक्सपोज हो गई